RRR फिल्म समीक्षा। SS Rajamouli, Ram Charan, जूनियर NTR ने काफी साधारण कहानी का भव्य भोजन किया। Ram Charan और जूनियर NTR की ऑफ स्क्रीन दोस्ती और भाईचारा उनके ऑन स्क्रीन प्रदर्शन में रिश्ता है और अजनबियों से भाइयों में जैविक परिवर्तन को खूबसूरती से कैद किया गया है। भाषा तेलुगु। RRR निर्देशक SS Rajamouli की बहुप्रतीक्षित फिल्म है, जिसकी अवधारणा, लेखन और निर्देशन में उन्हें पाँच साल लगे। 1920 के ब्रिटिश राज की दिल्ली पर आधारित ये फिल्म दो क्रांतिकारियों रामा राजू, Ram Charan, एक पुलिस अधिकारी और भीम, जूनियर NTR, एक गोंड आदिवासी के इर्द गिर्द घूमती है। यदि आप इस प्रकार के दिलचस्प वीडियो देखना चाहते हैं तो दिलचस्प विषय के लिए वीडियो के उस छोर को देखें और पहले हमारे चैनल अल्फा टीवी को सब्सक्राइब करें और घंटी आइकन पर क्लिक करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर साझा करें और लाइक करना न भूलें और हमारे वीडियो पर कमेंट करें। इन दो गुस्सैल युवकों के बीच दोस्ती कैसे विकसित होती है और उन्होंने जिस विद्रोही यात्रा को एक साथ सेट किया है, वह निर्देशक इस जीवन से बड़ी महान रचना में जीवंत करता है। राजामौली ने इस एक्शन से भरपूर नाटक में राम और भीम के रूप में पदार्थ के दो तत्वों अग्नि और जल को आपस में जोड़ा है। भारतीय सिनेमा के लिए कहानी कोई नई नहीं है, लेकिन घटनाओं के बारे में निर्देशक का भव्य व्यवहार बड़ा और छोटा हमें दिखाता है कि कैसे साधारण को असाधारण में बदला जा सकता है। राम और भीम ब्रिटिश राज के दो अलग-अलग पक्षों पर हैं, लेकिन उनकी कहानियां भी कुछ मायनों में समान हैं। उन्हें नष्ट करने वाली ताकतों से अपनी रक्षा करने की आवश्यकता है। एक युवा गोंड आदिवासी लड़की मल्ली को उसके गांव से ले जाया जाता है, जब गवर्नर स्कॉट बक्सटन की पत्नी मल्ली के सुंदर मेहंदी टैटू को पसंद करती है। भीम मल्ली को बचाने के लिए अपने गांव से वादा करता है कि वे उसके साथ ही लौटेगा। इस बीच रामा राजू के पिता वेंकटराम राजू, Ajay Devgn, ब्रिटिश राज से लड़ते हुए मर गए और राम अपने गांव को हथियारों के साथ वापस आने का वादा करते हुए छोड़ देते हैं, जो उन्हें उनके कारण से लड़ने में मदद करेंगे। RRR कम से कम कहने के लिए एक बेहद दुस्साहसी फिल्म है। ये शायद राजामौली का अब तक का सबसे दुस्साहसी भी है। जबकि बाहुबली भी एक पीरियड फिल्म थी, उन्होंने पौराणिक कथाओं को नींव के रूप में इस्तेमाल करते हुए वहां एक ब्रह्मांड बनाया। RRR एक कहीं अधिक सरल प्रस्ताव है और अत्यधिक संबंधित होने के साथ साथ ये उस अवधि में स्थापित है जब भारत का स्वतंत्रता संग्राम अभी शुरू हुआ था।
लेकिन यहाँ फिर से कहानी काल्पनिक है और राजामौली ने जो दुनिया बनाई है वह रिश्तों, परिवार, प्यार, नुकसान, दुख और खुशी के बारे में है। अधिकांश भारतीय फिल्मों की तरह इस फिल्म में भी बदला केंद्रीय विषय है, लेकिन ये वह जगह है जहां समानता समाप्त होती है। के के सेंथिल कुमार की उत्कृष्ट छायांकन, भव्य सेट और हॉलीवुड स्टंट निर्देशक निक पॉवेल के एक्शन दृश्यों के साथ सिल्वर स्क्रीन पर एक शानदार घड़ी है। इन वर्षों में दक्षिण भारत में इसी तरह की थीम के साथ अन्य फिल्में आई हैं, जैसे राजन्ना के वी विजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखित और निर्देशित फिल्म। वास्तव में विजेंद्र प्रसाद RRR के सहलेखक हैं और किसी को आश्चर्य होता है कि क्या RRR की प्रेरणा नागार्जुन अभिनीत 2011 की इस फिल्म से आई है। राजामौली प्रसाद का लेखन काफी सरल है और कई बार तर्क पीछे हट जाता है। इसका नमूना एक युवा लड़के को नदी से बचाने के लिए रेलवे ट्रैक से लटके और रस्सियों पर झूलते दो आदमियों का एक असंभव कारनामा। हालांकि फिल्म की प्रकृति और परिमाण को देखते हुए इसे आसानी से माफ किया जा सकता है। कुछ दृश्य ऐसे हैं जो निष्पादन में पिछड़ जाते हैं। वीएफएक्स कुछ दृश्य औसत से कम हैं और 307 मिनट के रन टाइम के साथ RRR बाहुबली के विपरीत हर एक मिनट में एक को बांधे नहीं रखता है। लेकिन ये Ram Charan और जूनियर NTR के शानदार प्रदर्शन में इन छोटी-छोटी खामियों की भरपाई करता है, जिनके मजबूत कंधों पर ये फिल्म मजबूती से टिकी हुई है। Ram Charan और जूनियर NTR ने रामा राजू और भीम की भूमिकाएं निभाई हैं।